असलाम अलेकुम गाइज इसमीजी है मगेरे के ब्रेंड नी वीडियो के अंदर सभी को वल्कम तो गाइज अपने रैंक चेक कर सकता है ग्रेंड मास्टर पांच सो के अंदर तकरीबन हम लोग आज चुके हैं पांच सो एक नंबर के उपर हैं और आज के जो मैच है काफी हाड गया है क्योंकि रीजन के टाफ वन लॉपी जो है वो आई विथ इस गेम के अंदर आफ वन के उपर मैं आप लोगों दिखा दो इस टाइम डी एमटी फ्री आ है और मलेक जो हैं सेकंड के उपर चले गए पहले मलेकी दे लेगे अभी के लागया था आई होप कि आप लोगों समाज आ गई होगी बाकी गेम प्ले के अंदर चलते हैं और वहाँ पर चेक करते हैं क्या हम लोग इनके स्कॉर्ड को वाइप आउट कर पाएंगे या फिर माइनस खाएंगे इस गेम के अंदर तो ग्रांड मास फूली मज़ा आने वा लॉंग रिंज के अंपने को घंच चाहिए चलो हैं फोरेवन यहां पर मिल चुक है और बाइस सामने यहां पर टीम टी प्रिंस को नॉक किया है जो भी ग्रैंड मासर रीजिन के अंदर तरी या फोर के उपर है लेकर अब भी आप लोगों को शोर नहीं हो रहागा इनके प हो चुके हैं 42 बंदे यहां पर आलाई में मशीन से यहां पर 800 टोकन थे तो मैंने सूच जा था कि वेस्टोर हैलमेट वगरा ले लें क्योंकि लॉबी बहुत ज्यादा हाई है और अपने टीम मेट जो चेक कर सकते नमबर पोर भी यहां पर नॉक और फिरिश हो चुके है न काफी अच्छा बॉडी डैमेज और एक मैडिकेट मारने के अपने को जुरूरा थे यहां पर मैडिकेट भी पढ़ा है चोलो उठा लेते हैं ओपर भी बंदा एक इसकी लुकेशन फर्स्ट में शो रहे थी लेकिन वह अचानक से शाय से कहीं कैप कर लिया उसने और वह शो बंदा यहां पर आय थे हैं जिनको शुरूर में माला था बट यहां पर चलेगा यहां पर DMT फ्रिया को नौक और फिनिश दे दिया एक दफा तो इनके स्कॉर्ड के दो बंदों को मार दिया है इन लोगों ने सोचा है कि रिवाइब के लिए निकला जाए लेकिन यहां पर मेरे स्कॉर्ड जो था ना अपना स्कॉर्ड इसके दो बंदे खताम हो चुके तो अपनी एच्पी थी वह बहुत ज्यादे लो रहे गी मैंने सोचा कि पहले इनको रिवाइब करा लेते हैं अगर हम यहां पर मरते तो बहुत गंदे वाला लिटरली यहां में पचास या साथ के आसपास माइनस हो जाता तो मैने के लिए यहां पर हम लोगों ने कर आहे हैं रिवाइब सबसे पहले और इसके बाद बाई सोचेंगी रॉजगा तो यहां पर एक और बंदा आ शुकता थैम एट को रिवाइब दिया था और टीमेटने इसके वापर रॉजगा और लोगों ने नौक होगी है बडा अब से अपर ब्लाइब है, और रिर्फानरी का king जो बोलेंगे अभी इस मैच किया है, GM भाई को बोलेंगे यहां पर अपने को बाई आसे-इसा बाई यहां पर चलो मैडिकेट वगरा यूज कर लेते हैं यहां पर भाई जो सीन है थोड़ा सा खराब हो गया था मैं मैडिकेट मार रहा था और सामने एक बंदा टोजन से एक ज़रूर हेडशोट दिया था लेकिन नीचे गिरें तो भाई यहां पर पॉल नीचे गिरने से भाई हम लोग नौक हो गया था उस बंदे ना आख अपने को फिनिश कर दे तो यहां पर हम लोग एक दफ़ा मर गया था दूसरे बंदे की मुंड़ी के ओपर लेकिन टीम बैट ने फोरांट में अपने को किया रिवाइब और हम लोग भाई रिवेंज के लिए चले गए उसी बंदे के ऊपर चौलो भाई इस बंदे को क्या मार पाएंगे रिवेंज कम्पलीट होगा अगर होगा भाई जीम भाई कमेंट में ओपी लाजमी से लिखेगा बाकी चेक करो भाई क्या इस बंदे को मारेंगे या फिर से बंदे के आतों से पीड जाएंगे इस बंदे ने बहुत गंदे वाला सीम कर रहा है सीजन टू तो नहीं है नहीं नहीं रेड टी शिट जरूब है चौलो यहां पर रोयल अहमद को दुबारा से नाक एंड फिनिश दिया है और अपना जो किंग का लाक अब रिवार्ड है वो दुबारा से अपने नाम कर लिया है यहां पे पांच किल जरूर डाना 88 बंदे अभी तक यहां पे आलाएं में ग्रांड मास्ट लॉबी सीजन वन की सीजन वन बोरों रीजन टाव वन की लॉबी है तो आप लोगों पता है अगर एक बंदा मरेगा तो बाकी जो तीन है उसको रिवाइब करेंगे फास्ट पे ना के भाई किल नहीं का लें तो यह सीन होता है ग्रांड मास्ट लॉबी के इनके लिए सर्वाइवर सबसे में चीज होती है अगर आप लोगों को चाहिए टिप्स और ट्रिक्स की रीजन टाव मन किस तरीके से पुछ करते हैं या ग्रांड मास्ट किस तरीके से तो नेक्स वीडियो आपका भाई इसके हम लोगों से चीन लिया गा था बट कोई ना हम लोग यहां पर रिवाइव के दूबारा से एंड जून के अंदर आ चुक्क एंड जून पर स्टार्ट होने वाला यहां पर पांच जरूर डन है और यहां पर मेरे को लग रहा है कि उपर की साइड है एक बंदा जो के कैंप करके बैठा हुआ है इसके उपर लेंडिंग करते हैं चोलो यह रहा दो से तीन बाडी शॉर्ट बैजन के पड़े हैं लेकिन बंदा नाक नहीं हुआ भाई मैडिकर्ड लगा रहा था मेरे को लगा था कि यहां पर नौक हो जाएगा गलूओल के अंदर आरे चार्जबसर इस बंदेर ने चार्ज करी हुए अगर इसने एक शॉर्ट मी मारा तो अपनी एक पी गई भी साई जो लो गलूओल तोड़ दिया यहां पर उजी को भाई दूबारा से यहां पर नौक एंड फिनिश दिया है उजी को नौक एंड फिनिश देने के बाद यहां पर अपने शे किल जो हैं डन हो चुके हैं अगर आप एक ग्रैंड मासर पर ले रहे हो तो पास से शे किल तो आप लोगों को मिनिमम्म चाहिए होते हैं कम से कम क्यों कि इससे कम करोगे तो आपको कोई प्लस नहीं मिलने वारा और अगर आप 10 से 15 किल में मर सकते हो अरली जोन के अंदर अगर आप मर सकते हो अरली जोन के अंदर 10 किल से ज्यादा तो भी आप लोगों का माइनस से लगता है यह सीन होता है घ्रैंड मासर के लिए आपको को किल के साथ सर्वाइव भी करना पड़ता है लाज़ों तक अगर आप लोग सर्वाइब नहीं करते हैं तो यहां पे 2 बं जो मशीन खन लेकर बैठा हुए अगर उनको थोड़ा सा भी उन लोगा ने मुंडी दिखाए तो बहुत कंदे वाला पिटने वाले थे बट कोई नहीं यहां पे एक बंदा निचे की साइट जो के बाई यहां पे लाव बुए के ऊपर अश्करने के लिए पिछे से आ रहा है यहां पे एक बंदा चोलो 60 का एट शॉड और एक टीवन का एट शॉड और इस पठान का जो पूरा स्कॉर्ड वाइप आउट हो चुका है यहां पे कही ना कही हम लोगा ने साथ किल पूरे कर लिए अपने और अभी तक जो बंदे हैं उनकी तदाद में थोड़ा साइज मशीन गन का और एक बंदा जो के काड़ी के अंदर खुम रहा है काड़ी वाले बहुत गंदा डामे देते हैं अगर यह आप लोगों के एक यह दो शॉड मारते हैं तो आप लोग बिल्कुल खातम हो जाते हो अब उपर भी एक बंदा जो के बहुत गद्धे वाला भाई य तो यहां पे हम लोगों ने आठ किल डान कर लिया है पांच बंदे आलाएव है तो अराम से अब हमारा जो प्लस है थर्टी से थर्टी फाइव कि दर में आना हो सकता है यहां पे मैंने बाई ग्रेंट हुक करा था लेकिन ग्लिच हो गया था यहां पे जोएस्टे के अंदर बहुत जिल डाटावाइब अपना ख्यार रखिएगा